आप सोन्वार्धिक स्वागत करूशू विद्यातिमित्रो आपने गया विडियो लेक्चन नियंदर संगीत कलानो परिचय मेडवेलो आपने अलग अलग महीती मेडवी जे आपने आल जे फरिवार एक्वार जोई जीए आपने अस्तकलानो परिचय चे इपुरो करियो अवेल अलिट कलानो आपने परिचय मेडवी चीए जे मा गायन वादनने नर्तन नो समावेस करीने मनोरंजन प्रस्तुत करवामा आउतु होई छे अने एनी साथे विविद बाबतोनो संसकारोनू पन आपनने दर्शन करवामा आउतु होई छे तो आजना वीडियो लेक्चन नेंदर आपने संगित कलानो परिचय अने त्यार बच्छे आपने ना विविद ग्रंथो जे रचाना एनो परिचय मेडवसु तो गया विडियो लेक्चन दर आपने जोयूतू के संगीतने लगतो वेद अटले सामवेद अब दा मोस्टाइम पी सवालो छे येनी नोंध करीले जो संगीतने लगतो वेद अटले सामवेद सामवेद मा सूवई तो के जे रुगवेद नी रुचाओ रचानी येनु गायन करवा मावे, संगित साथे तालबाद रिते गावानी होईशे, रुचाओ, रुचा एटले सु तो के रुचा एटले स्तूती, बड़ोबर, संगित माँ बेवस्तु मुख्या छे गायन अने वादन, बड़ोबर, पची संगित ना मुख्या सार्श्वर्शे, सा आई तो साथ संगित ना राग पूछा आई तो पांच रागों छे, स्री, डिपक, हिंडोड, मेक अने भेरवी, हवे एक विशेस्तम ने खाली मातरम आहिती आपी दो, के अपड़े घणीमदेवी, अपड़े कलाओ छोई योशे, बड़ोबर, अने अमा खास करीने ताना रिरी बहे नोचे, एनो आपड़े परीचे इपन मेडवी होसे, के बहे बहे नोचे एजार गाती ते रावर्षा दावतो, ताना रिरी अपड़े आनी पसी, अपड़े आवेसे अभियासक्रम मा, ते रापड़े विशेस्परीचे मेडव सू, बन आजे थोड़ीक मातर ज आणे मचलान कारीमाल आ रागो द्रचानां जे स्री डिपक इंडोल मेगने भेरवी आ दरेक रागनू विश्चिस महत्व जे चारा राग से उच्छारवामा आवता त्यारा घटना घट्टी जेमके हम जो के मेग नाम नो जे राग से तो आ राग जो उच्छारवामा आवतो तो वर्सात था तो वे विचार को रागो मा टाकात केट लिया से अपड़ा ते गुजरात नी वड़नगन नी बे बेहनो ताना रीरी या राग मा माहेर थी बरोगर अने तान्सेन नाम नो जे व्यक्ति से येणा या कि मैंने रिक्वेस करी त्या बे बेहनो ने कि मैंग नाम नो जो ये लोको राग गाए तो ये उसमा ये प्यदा था ही से इसांत पड़ी जाई तो मैं राग गायो तो ताना रीरी नाम नी बेहनो है अने परिणामे तान्सेन मा जे उसमा उत्पन थे थी इसांत पड़ी थी अतले दरेक राग से नू फिशिस महत्व छे अने ए संगीत ना रागो पेकी ना दरेक महत्व धरावे छे तो अपड़े वधारे संगीत कला मा डिपमा नथी जवानू परण आपदी बाबा तो याद राखवाई जे वी के संगीत ना पांच राख संगीत ना मुख्य साथ स्वर संगीत ने लगत वेद अदले सामवेद बरबर तो चाल अब आपड़े संगीत मा जे अलग अलग ग जे वादन मा महत्तो प्रुना छे आनि एना आधारे संगीत से रचातु ओई छे अदले मातर गायन न जोवे पन वादन होई तो संगीत छे ए रचातु ओई छे अदले गायन वादन विना संगीत संबव नथी तो रुद्रवेन आपे ली छे तमने अहीं तमने सितार तान पूरो अने सारंगी अवा अलग लग संगीत ना साजन आपे लाचे चालो तो विद्यार्थी मीत्रो आपड़े पेलो गरंथ पनी है संगीत मकरन नामनो गरंथ जे संगीत कलाने तोचनु स्थान प्राप्त करावे छे तो संगीत मकरन नामनो जे गरंथ से इए एमकेवाई पंडित नारद नामना व्यक्ति रच्चो तो संगीत मकरन रचे इता पंडित नारद साल इस विशन नौसो आसपास जेमा एमने ओग्णीश प्रकारनी विणा आपी औन 101 प्रकारनी ताल आपी जे वादन माटे बव महत्व वस्तु जे वादन मा अलगलग संगीत ना साधनु आवे जेमा आमूक विणा वोय नमूक ताल वोल तो संगीत मकरन नी अंदर पंडित नारदे इक ग्रंथ नी अंदर ओग्णीश प्रकारनी विणा आपी औन 101 प्रकारनी ताल आपेली जे इस विशन नौसो आसपास अने जो आना करने सुथाई तो के संगीत ना जे साधनों होई एनी अंदर ताल विणा थी वादन उभू थाई जे गायन ने वादन जो मिश्रित कहाई एना थी संगीत ताल बत रिते उभू थाई अने संगीत कला माई महत्व पूर्ण वस्तु छे तो एम क्यावाई के संगीत मकरन नामनों ग्रन्त छे एस संगीत कला नूं महत्व पूर्ण ग्रन्त छे तो पेलो ग्रन्त आज चाणो बिजो आपना ग्रन्त नों परिचे मेडविये संगीत रतना कर तो के संगित शास्त्र ना तजग न पंडित अटले के सारंग देव आ ग्रंतनी रचना करी इ यता देवगिरी ना निवास अने एना कारणे तेवो उत्तर भारत अने दक्षिन भारत ना संगित्ती सूप परीची तता कानके बन्ने ने म्यूजिक लागू पड़े मध्य भारत मा रेता हो यतले देवगिरी पहाड माला मध्य भारत तो ए उत्तर भारत नूँ पन म्यूजिक जानता आता अने दक्षिन भारत ना म्यूजिक थी पन परीची तता पंडित विष्णू नारणे भाट खंडे आने संगित रत्ना कन्येम किदू के भारतिय संगित नो सोथी वदू प्रमान भूत ग्रंत गणावे छे अनि जो तमारे संगित ना अंगो समझवा होई तो आ ग्रंत नो अव्यास खूब महतो पुर्णा छे अवे आवा मोटा संगित स्वास्त्रना तजगन वेक्ती विष्णू नारण भाट खंडे जोईव केता होई कि तमारे संगित ना अंगो समझवा होई आपड़े तोजी म्यूजिक मातलू बुदू जानता जिन थी विद्याती मितरो पन जे खरेकर म्यूजिक कला साथे जोडायेला छे एने ख्याल लसे ने अपड़ा माते समझू महिती मेडवी एपण लाबडायेक वस्तू छे तो संगित ना अंगो समझवा माते संगित रतना कनने सोवती वदू प्रमाण भुट गरंत गणवा मा आईवो छे अने एपण पासा जेवाते वाद ता जग्न नहीं पाण महान संगित आस्त्राना ता जग्न पंडित विष्णू नारान भाट खंडे अवावत ने वर्नावी छे अने उप्तर भारत नुँ ने दक्षिन भारत नुँ तमने आ गरंते न अंदर पन परिचित तमने मलई शक्या छे तो बिजो आ महत्तुपुर्ण गरंत संगित कल्ला ने उलख्वा माटे नो संगित रतना कर गरंत हवे आपने वाट करिए आगल संगित पारिजाट गरंत नुँ तो के संगित पारिजाट गरंत छे ए पंडिन अहो बले रचना करी छे हिंदुस्तानी संगित पद्धती माटे खुब महत्त प्रण गरंत रच्चिव तो तेमने दरेक राग अन्य रागती अलग होआनु तेमज तेनु स्वतंत्र अस्थित्व तथा विशेष्था होआनु समझाईवो तु अन्य एमने उग्णिस प्रकानना स्वरो गणाईवा छे अन्य आपड़े संगित ना मुख्य साथ स्वरो जोया सारे गम पद निशा पन पंडित अहो बले अलग-अलग एवा ओगनिश प्रकार नास्वर वाप्या आपड़े मुख्य सास्वरों जानिया सी शारे गमा पदनिश पन सारे गमा पदनि एव मुख्य सास्वर उप्रांत एवा संगीत पारिजात ग्रंथिन अंदर एवा ओगनिश प्रकार नास्वरों छे अने आपड़े मुख्य जे पांच रागो जोया एमाई संगीत पारिजात ग्रंथ मा तमने उपंडित अहो बल साबित करे छे एवा तमने आधार आपेशे के जे रागो छे दरेक राग अन्य रागती अलग छे अने दरेक मुख्य स्वतंत्र अस्तित्व छे ने विशिस्ता छे एव संगीत पारिजर ग्रंथिन यंद तमने नी माहिती मले छे तो आपन संगीत कलाने एक उच्च स्थान अपावनारो ग्रंथ अपड़े मानी शक्किये छी अलाउदिन खिलजीना समय ना अमीर खुश्रो शायरी अने संगीत ना प्रदानने लिदे ये तूत्ती ये हिंद तरीके प्रक्यात थेया आता अमीर खुश्रो एनो पन आपड़े आगल परिचाई साहित्यनी अंदर मेलवानो आउचे चेप्टन नंबर चार नी अंदर विगत्वार परिचाई शे पन अत्यार मात्र आपड़े नी थोड़ी नानियेवी परिचाई अने जहनकारी प्राप्त करिये तो जा अमीर खुश्रो अशे इस साहिरी अने संगीत ना प्रदानने लिद्ये तुत्तिये हिंद तरीके होलका तोल लगे हिंदनो पोपट केवा तो तुत्तिये हिंद अटले हिंदनो पोपट कोण अमीर खुश्रो कारण तो के इजे साहित्य रचतो इने इस साहित्यमा बेई वोई संगीत कलानो पंटमने अनुभव थाई अने साथे साथे साहित्य सेत्र अंदर सायरी पन प्रदान करतो अने अत्यान्ना विद्यार्थीवने साहिरी ए सुकेवा इनस समझावी पड़े विशेस खबर जोई पन छता ए साहिरी लखतो अने शाहित्य सेत्र मेनुँ प्रदानातु अमेर खुश्रोन अने एना करण ये तूत्तिये हिंद तरीके पन जानीतो छे खासकरीने भक्ति आंदलोनो भारतमा खूब थया औने खासकरीने धार्मिक तावलो देश छे बरबर अटले फिशेस आपड़ा आया बहु खूब पक्ति करवामा आवती अने एमकेवाई के पंदरमियने 16 मीजे सदी शे ये भक्ति युग निसदी शे तो त्यारे जे भक्ति आंदलोनो थया ए समयमा सुर्दास जी कबिर जी तुलशिदा जी चेतन्य महाप्रभु जी मिरावाई अने नर्शी मेताना जे भजनों छे अने जे किर्तनों गाता एन्थी भारत में भक्ति में वातावर मुपू थयू अने संगीत कला ना विकास नी महत्तोकुर्ण बाब च्छे अने भक्ति आंदोलन ना आधारे आपड़े संगीत कलानों महत्व जानी शकिये छिए के केटली प्रचलित अने अग्रिम स्थान नी कला आश अने अत्यारे संगीत कला छे एंणे अध्भुद स्थान प्राप्त करियुँचे विश्व मा कला प्रसिधी पामी छे विकास पामी छे विश्तर्न पामी छे और अव नवा संस्वदन्ना कारणे विकास पामी छे प्रगती थैशा कल्लानी अने ए खुब खुब प्रसनिय बाबत छे तो सोलमी सदी नियंदर जे आग गटनाओ गटी पंदर मी सोलमी सदी मा अने आपड़े गणाबदा गुजराती नियंदर अठ्य पुष्टक नियंदर आपड़े गणाबदा ना पजन किर्त नो पणावे छे नर्सी मेता आनू वेश्णा वजन तो तेने रेकाईये सोव कोई अने अलग-अलग घणाबदा प्रचलीत बदा नाम छे बड़ोबर तो ए तमामे तमाम भक्ति आंदलनों जे थैया आने भक्ति में जे वातावर नुभू थैयू एमा संगित कला छे एनू अधभूत दान मानवामा अविरेयू छे पंदर्मी सदी मा स्वामी हरीदास्तना सिष्य बेजू बावरा अने तानसेन चेम एज समय मा आपना गुजरातनी संगित बेलडी कन्याव अटले के ताना अने रिरिनुन नाम पन गणावी शकाई अविरेयू पंदर्मी सदी मा अपड़े बेजू बावरा अने तानसेन तो आजना आजेपन लोको एने एटलूज महत्वाने मानसंद मा नापे छे करण केम नैं संगित कला ने उच कक्साए पहुचाडी हती अने ना आजेपन साहित्तियों वखणाई छे संगित कला मायनू स्थान अनेरू छे पन बेजू बावरा अने तानसेन जेवा लोको नी साथे साथे अपना गुजरातनी जे संगित बेलरी तरीके कंज़ जाने ती हती यतले के ताना अने रिरी एपन एटलूज महत्वा धरावे छे अने आ ताना ने रिरी ना नामे गुजरात ने अंद ताना रिरी महोट साउनी पन उजाउनी करवा मा आवे छे कारण क्या ताना ने रिरी बे बहनों ना कारणे संगीत ना पांच राग्यों पेकी मेग राग से ए प्रचलित थायो ओतो अने अब अनने बहनों ने एना मान साथे एमने उजाउनी करवा मा आवे रही छे अटले वड नगन ने अंदर एक महोस्व थाई छे ताना रिरी चेमा संगीत ना चे साधको वई छे एलोको वचे अबाबत निया एक कॉंपिटिशन करवा मा आवे छे जन महस्व केवाई अथवा बदा साथे मली ने उजाउनी करे छे याद मा अथवा संमान नमा ताना रिरी ना तो आ रितना आपणने भारत ना अलग अलग ग्रंथो ना आधार एक बाबत स्पस्ट बने छे पहारतनी संगित कला छे एक केटली महत्तो प्रुण छे कान के आ संगित मंकरन, संगित रतनाकर अने संगित पारिजार ग्रंथो छे एनी अंदर मलती जे महीती छे जे साहित्य छे एन आधार आपड़े संगित कला नो पन विशेश अनुभव करी शक्ये छे संगित कला ने आजे विश्वो मा प्रशत्ति मली तेना भाग रूपे आबधा ग्रंथो खुब अगत्य नाचे आने संगित कला ने विकास करावमा प्रगति करावमा आने रूस्थान मेलों मा ग्रंथो पन खुब-खुब महत्य प्रुण प्रौण फाळो आपpsonलो छे जोता रहो वस्तू